दोस्तों, 8 नवंबर को साल का अंतिम चंद्र ग्रहण दिखाई देने वाला है। गर्भवती महिलाएं ऐसे में बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं, क्योंकि किसी भी ग्रहण का हमारे गर्भ में पल रहे बेबी पर बुरा असर पड़ता है, इसलिए गर्भवती महिलाएं ग्रहण का नाम सुनते ही परेशान हो जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ग्रहण का सही समय, सही सूतक काल और ग्रहण में गर्भवती महिलाओं को कौन सी सावधानियां रखनी है, क्या करना है और क्या नहीं करना है। ग्रहण एक्चुअल में कब से कब तक दिखाई देगा, सारी जानकारी आज इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो गाइज वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा। तो आइए गाइज वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में राधे राधे जरूर लिखिएगा, जिससे आपके साथ साथ आपके घर में पल रहे बेबी का भी भला हो। दोस्तों, ग्रहण एक खगोलीय घटना है और इसका संपूर्ण जीव जंतुओं पर असर होता है। ये कुछ लोगों पर कुछ ज़्यादा ही प्रभावी होता है, जैसे कि प्रेग्नेंट महिलाओं पर ये ज़्यादा प्रभावी होता है। दोस्तों, माना ये जाता है कि ग्रहण के समय अगर आप डायरेक्ट ग्रहण की किरणों के सामने आती हैं तो इससे आपके बेबी पर बुरा असर पड़ता है। दोस्तों, ग्रहण को लेके गर्भवती महिलाओं के लिए कुछ नियम बताए गए हैं जो हमारे पुराने लोगों के द्वारा बताए जाते हैं और हमारे शास्त्रों में भी इनका उल्लेख किया गया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं जो गर्भवती महिलाओं के लिए नियम बताने जा रही हूँ वो पूरी तरह से शास्त्रोक्त है। मेरी दोनों प्रेगनेंसी के वक्त ग्रहण दिखाई दिया था और दोनों ही ग्रहण में मैंने इन नियमों का पालन किया था और भगवान की कृपा से हमारे दोनों बच्चे बहुत ही अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और ग्रहण के प्रभावों से दूर हैं और वही नियम मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। सबसे पहले हम जान लेते हैं ग्रहण का समय क्या है और उसका सूतक काल क्या है। तो दोस्तों, किसी भी चंद्र ग्रहण के 9 घंटे पहले ही उसका सूतक काल मान्य हो जाता है। गाइस, सूतक काल के वक्त भी हमें उन्हीं नियमों का पालन करना होता है जो हम ग्रहण के वक्त करते हैं, लेकिन ग्रहण के वक्त स्ट्रिक्टली आपको नियम के पालन करने होते हैं। तो पहले जान लेते हैं कि ग्रहण का सही समय क्या है। तो दोस्तों, ग्रहण का सही समय है 8 नवंबर 2022 को दिन मंगलवार दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट से शाम सात बज के सत्ताईस मिनट तक ये ग्रहण दिखाई देने वाला है। समय आपको मैं दोबारा बता देती हूँ दोस्तों, दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट से लेके शाम सात बज के सत्ताईस मिनट तक ये ग्रहण दिखाई देगा। अब ये ग्रहण पूरे छः घंटे का है, तो इसमें आपको पहले से ही कुछ सावधानियां रखनी है दोस्तों। बहुत सी महिलाओं को ये भी डाउट होता है कि क्या ये ग्रहण भारत में दिखाई देने वाला है या नहीं। तो दोस्तों, ये ग्रहण भारत में दिखाई देगा और इसका पूरा प्रभाव भारत में होगा। तो इंडिया में भी महिलाओं को इसके पूरे नियम का पालन करना होगा और सूतक काल भी मानना होगा। तो दोस्तों, सूतक काल से पहले ही आपको तुलसी के पत्ते तोड़ लेने हैं और एक पानी वाली नारियल खरीद के रख लेनी है। इसका यूज़ क्या होगा? तो दोस्तों, तुलसी के पत्ते अपने खाने पीने वाली चीज़ों में ज़रूर डाल देने हैं।
जिससे ग्रहण के वक्त अगर आप खाना चाहती हैं तो खा सकती हैं, क्योंकि उसमें तुलसी के पत्ते डले हैं। तुलसी का पत्ता एक बहुत पवित्र पौधा माना जाता है, जिसके कारण कहा यह जाता है कि ग्रहण के वक्त जो निगेटिविटी खाने पर पड़ती है उसका असर खाने पर नहीं होता है और ग्रहण के वक्त भी आप खाने को खा सकती हैं, पानी पी सकती हैं, जो भी आप खाना पीना चाहती हैं तुलसी के पत्ते जरूर डालें। इसके अलावा दोस्तों मैंने कहा कि आपको कच्चा नारियल खरीद के रखना है। जिस रूम में आप रहने वाली हैं वहाँ पर आपको कच्चा नारियल रख लेना है। कहा जाता है कि ग्रहण की निगेटिविटी आप तक इससे नहीं पहुंचती है। गाइस, ग्रहण से पहले ही आपको एक ऐसे रूम का चुनाव करना है जहां पर प्रकाश बहुत कम आते हों। इसके कारण ग्रहण की किरणें आप तक नहीं पहुंच पाएंगी। ग्रहण के वक्त किसी भी तरह का किचन का काम बिल्कुल भी ना करें। कटिंग चॉपिंग तो आपको बिल्कुल ही नहीं करनी है। कोई भी चीज़ को नहीं खुरचना है, आपको ज़मीन नहीं खुरचना है, ताले चाबी का इस्तेमाल नहीं करना है। ग्रहण के वक्त आप मंत्रों का जाप कर सकती हैं, भगवान का नाम ले सकती हैं या फिर कोई भी अच्छी किताब पढ़ सकती हैं, जिससे बेबी पर बहुत अच्छा असर पड़ता है। बहुत सी लेडीज़ें ये भी पूछती हैं कि क्या बाथरूम जा सकते हैं, टॉयलेट जा सकते हैं। तो दोस्तों अगर घर के अंदर आपका टॉयलेट या बाथरूम है तो आप ज़रूर जा सकती हैं। बस आपको डायरेक्ट ग्रहण की किरणों के सामने बिल्कुल भी नहीं आना है।